नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे HSSC GROUP D भर्ती से जुड़ी नई जानकारी के साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हर अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो 2660 की जो सेकंड लिस्ट है वो कब आएगी और वेटिंग लिस्ट जो है कितने कैंडिडेट की जारी होगी, कितनों ने टोटल ज्वाइन किया हुआ है, कंप्लीट डाटे के साथ बात करेंगे। और Telegram Group से जुड़ सकते हो, आपको कंप्लीट जानकारी वहाँ भी मिल जाएगी, सभी लिस्टें मिल जाएंगी। RK news update के नाम से अपना जो है Telegram Group है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो 2660 की जो सेकंड लिस्ट है भाई, ये क्लियर है, लगनी है इलेक्शन के बाद, ठीक है। मुख्य रूप से 5 नंबर की जो जजमेंट रुकी हुई है उस पर फैसला करें होगा कि 100 में से लिस्ट लगेगी या 95 में से लिस्ट लगेगी। ये जजमेंट आते ही कुछ ही समय के बाद 2660 तो सीटें होल्ड हैं उनका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बात आती है वेटिंग लिस्ट की और ज्वाइन कितनों ने किया। अब ज्वाइन जितनों ने किया उसके हिसाब से ही वेटिंग लिस्ट लगाई जाएगी। 8000 की वेटिंग लगेगी, 10,000 की वेटिंग लगेगी, तो ये सब हैं धूल में लठ मारने वाली बातें हैं। पहले तो ज्वाइन देखो कितनों ने किया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है डाटा दिया हुआ है, बिल्कुल आपके सामने है। डिस्ट्रिक्ट वाइज डाटा दिया हुआ है जो कमिश्नरी की तरफ से ही जारी किया गया है। और सभी की अब सोनीपत के 508 कैंडिडेटों ने ज्वाइन किया है, तो 508 के 8, 508 कैंडिडेटों की लिस्ट आपको Telegram Group में मिल जाएगी। नाम, फादर नेम, मोबाइल नंबर सब। हिसार में 1204 ने ज्वाइन किया है तो वो लिस्ट भी Telegram Group में डाल रखी है, ठीक है। सारी लिस्ट सबसे पहले डालने का काम कर दिया था RK news update Telegram group में, ठीक है। सिरसा में कितनों ने ज्वाइन किया, 422 ने ज्वाइन किया। जींद में 901 ने ज्वाइन किया। पलवल 235, फरीदाबाद 115, महेंद्रगढ़ 440, गुरुग्राम 420, दादरी में 378, ठीक है। इसी तरीके से आगे ले चलते हैं। यहाँ पे देखोगे फतेहाबाद चार सौ अठानवे है, रोहतक में 522, भिवानी में 803, पानीपत में 328, रेवाड़ी में 445, दादरी में 378 है, झज्जर में 403, कैथल में 500 और नूह में 75। टोटल बने इक्यासी सौ सत्तानवे कैंडिडेट, यानी बयासी सौ कैंडिडेट लगा के चलो आप, ठीक है। बयासी सौ कैंडिडेटों ने ज्वाइन किया। ये लिस्ट जो है, ये लिस्ट है 17 डिस्ट्रिक्ट की, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट बच गए 5, कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, पंचकुला, करनाल, ठीक है, और अम्बाला, 5 डिस्ट्रिक्ट बच गए। अब उन 5 डिस्ट्रिक्टों में एवरेज अगर आप 300 भी लगा के चलोगे, ठीक है, तब भी लगभग 1500 कैंडिडेट और हैं, ठीक है। यानी लगभग आप कह सकते हो सतानवे से कह सकते हो या पचानवे से कह सकते हो, ठीक है। सिंपल सा डाटा आ जाएगा निकल के। बयासी सौ तो आपके सामने ही है। अगर 1500 कैंडिडेट भी हैं तो भी सतानवे सौ बनते हैं। अगर 1300 कैंडिडेट भी लगाओ तब भी पचानवे सौ कैंडिडेट बनते हैं। यानी कि 11,000 के रिजल्ट में से पिचानवे सौ ने ज्वाइन किया हुआ है। बचे कितने? पंद्रह सौ कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है ग्यारह हज़ार में से, ठीक है। छब्बीस सौ साठ की लिस्ट लगेगी, उस छब्बीस सौ साठ में से ये मान के चलो कम से कम अगर पाँच सौ भी ज्वाइन नहीं करते हैं तो पाँच सौ ये और पंद्रह सौ ये दो हज़ार सीटें ऐसी रहती हैं जो खाली रह जाएंगी, जो ज्वाइन नहीं करेंगे, ठीक है। तो पहली लिस्ट का कितने का बनेगा? दो हज़ार की, ठीक है। पहली वेटिंग लिस्ट कितने कैंडिडेटों की लगेगी? लगभग दो हज़ार की। सीटों के अनुसार अगर आप देखोगे खाली सीटें जो रहेंगी। अब बहुत से ज्ञानी महाज्ञानी अब ज्ञान देंगे कमेंट में आके कि बहुत से ऐसे भी हैं जो सीट खाली छोड़ के जाएंगे, ठीक है, जो ज्वाइन करके दूसरी भर्ती में सेलेक्ट हो जाएंगे, वहाँ लग जाएंगे। तो मेरे भाई जो पहले वेटिंग लगेगी ना वो लगभग इतनों की ही लग सकती है, ठीक है। उसके बाद किसने जो दूसरी भर्ती में ज्वाइन कर लिया, कौन टीजीटी में चला गया, कौन छप्पन सत्तावन में चला गया, कौन जेई लग गया, ठीक है, या कौन कोई एएलएम में जो है बची हुई लिस्ट है उसमें चला गया, जो एएलएम की भी तो बची हुई है लगभग दो हज़ार सीटें, कोई उसमें चला गया, वो बाद की मैटर है। अभी ज्वाइन का मैटर ये है कि दो हज़ार के लगभग सीटें बचेंगी जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया, ठीक है। बाद में चाहे ये दस हज़ार खाली हो जाए, वो बाद की बातें रहेंगी। पहले तो सीधी बात है छब्बीस सौ साठ की लिस्ट आनी है और एक वेटिंग लिस्ट क्लियर होनी है, तो उसके अनुसार पहले तो सिर्फ दो हज़ार के लगभग वेटिंग लगेगी और छब्बीस सौ साठ सीटें ग्रुप डी की होल्डिंग पे जो बची हुई हैं वो क्लियर होंगी। इससे ज़्यादा ग्रुप डी में अभी कुछ नहीं है। हाँ, तीन चार हज़ार सीटें बाद में ज़रूर फिलअप कर दी जाएंगी जब कैंडिडेट सीटें छोड़ के चले जाएंगे। किसी का टीजीटी में हो जाएगा, किसी का छप्पन सत्तावन में हो जाएगा, किसी का एएलएम की बची हुई सीटों पे हो जाएगा, वीएलडीए में हो जाएगा बची हुई सीटों पे, किसी का जो और ग्रुप बचे हुए हैं उनमें हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैटर रहेगा। अभी सिर्फ दो हज़ार के लगभग डाटा बचेगा जो जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है। बहुत सा डाटा आपने देखा होगा, अप्रोक्सीमेटली यही आइडिया था कि लगभग सात हज़ार ने ज्वाइन किया हुआ है, जो कि पिचानवे से का डाटा आया है, लगभग पिचानवे से का डाटा है ज्वाइन करने वालों का। सभी का यही मानना था कि लगभग सात हज़ार के लगभग ज्वाइन कर रखा है, लेकिन यह डाटा चौंकाने वाला है कि पिचानवे से ने ज्वाइन कर रखा है। बहुत से कैंडिडेट सोचते हैं कि ग्रुप डी को सी वाले तो ज्वाइन ही नहीं करेंगे, तो ऐसा नहीं है, उन्होंने ज्वाइन किया है ताकि डी में क्या संभावना है मिले ना भी मिले, पाँच नंबर के कारण हो सकता है छप्पन सत्तावन डूब जाएं, हो सकता है भर्ती क्लियर हो, तो ये तो सिर्फ चौंकाने वाली बातें हैं। इसलिए कैंडिडेटों ने क्या किया है, ग्रुप डी की मिली है तो पहले ग्रुप डी की ज्वाइन करने की सोची है कि कहीं सीईटी के चक्कर में, ग्रुप सी की भर्ती के चक्कर में ऐसा ना हो कि डी की भी ना मिले बाद में। तो ये मामला आपके सामने है। पिचानवे सौ के लगभग जो है ये मान के चल सकते हो ज्वाइन कर रखा है, ठीक है। पिचानवे सौ के लगभग कैंडिडेटों ने ज्वाइन कर रखा है ग्यारह हज़ार में से, ठीक है। पंद्रह सौ के लगभग सीटें आपकी यहाँ पे बचती हैं और पाँच सौ के लगभग आपकी छब्बीस सौ साठ में से निकल के आ जाएंगे। लगभग दो हज़ार के अप्रोक्सीमेट आपकी वेटिंग लगेगी, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। सभी की जो लिस्ट है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। और जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। इसी के साथ वीडियो आपने देखा, बहुत बहुत धन्यवाद।